Hi guys, welcome back to TriDev Investment Lab. तो गाइस आज मैं आपके साथ एक बेस्ट पेनी स्टॉक डिस्कस कर रहा हूँ जिसमें कि पोटेंशियल की उम्मीद काफ़ी नजर आ रही है और स्टॉक अगर देखें तो लगभग गाइस फिफ्टी परसेंट से भी नीचे डिस्काउंट पे मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो आइए जानते हैं वो कौन से स्टॉक से। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह के वीडियोज़ मैं आपके साथ डेली डिस्कस करता हूँ जिसमें कि ये सारे पोटेंशियल्स और सारे कन्फर्मेशन जो है मैं आपको चार्ट पर क्लियर कराता हूँ। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो गाइस अगर आप पर्सनली कोई स्टॉक चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है और इधर एक WhatsApp नंबर भी दे रखा है। अगर आपको कोई पर्सनल मैसेज हो तो आप हमें WhatsApp कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं वो कौन सा स्टॉक्स है जिसमें कि ये पोटेंशियल बन रहे हैं। तो गाइस जिस स्टॉक के बारे में आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ उसकी अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो गाइस आप देख सकते हैं इसका प्रमोटर्स होल्डिंग देखें तो अभी 21.80% की देखने को मिल रही है। लेकिन गाइस यहाँ पे फोकस करें तो यहाँ पे पब्लिक होल्डिंग आप देख सकते हैं, यानी कि रिटेल इन्वेस्टर के पास जो है 77.81% की होल्डिंग है और इसमें एफ आई जो है 0.39% से अपनी होल्डिंग बना रही है। फिलहाल गाइस अगर देखें पिछले क्वार्टर के रिजल्ट के अनुसार तो 0.76% की होल्डिंग थी। फिलहाल अभी जो है एफ आई अपनी होल्डिंग कम करती नज़र आ रही है। लेकिन गाइस देखें तो गाइस इसमें काफ़ी अच्छी पोटेंशियल बनी है और इसमें थोड़ी गिरावट आई है और वापस से अपने सपोर्ट के पास ट्रेड कर रहा है। तो इस वजह से कह सकते हैं कि जो है यहाँ पे एफ आई जो अपनी होल्डिंग कम किए हैं, इस वजह से थोड़ी गिरावट भी देखने को मिली है और वापस से आने वाले समय में बाइंग की जा सकती है, कर सकते हैं। तो इसमें फिर से उछाल देखने को मिलेगी और एक बड़ी प्रॉफिट इसमें बनाई जा सकती है कम समय में भी। तो गाइस इसका सिनेरियो मैं आपको चार्ट पे भी डिस्कस करूंगा। चलिए इससे आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट देखेगा इसके पॉइंट्स, तो आप इसका एसेट्स देख सकते हैं, जो कि इसका टोटल एसेट आप देखें तो अभी 180 करोड़ रुपीस की देखने को मिल रही है, जो कि पिछले हर क्वार्टर से लगातार देखें रिजल्ट के साथ तो आपको इंक्रीज ही देखने को मिला, जो कि पिछले क्वार्टर में 143 करोड़ रुपीस थी, जो कि अभी 180 करोड़ रुपीस की इसकी जो है टोटल एसेट देखने को मिल रही है। इसकी गाइज मैं आपको कंफर्म कराऊँ इसकी कंपाउंड सेल्स ग्रोथ, तो गाइज आप यहाँ पे फोकस कर सकते हैं, जो कि टीटीएम में 51% की नज़र आ रही है। 300 में 333 इयर्स में आप देखें तो 332% की रिटर्न आपको यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। 5 ईयर में देखें तो 187% की जो है सेल्स ग्रोथ नज़र आ रही है। और अगर कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो टीटीएम में आप यहाँ पे देख सकते हैं 24% की रिटर्न्स, और आप यहाँ पे देखें 3 ईयर्स में तो 354% की ग्रोथ नज़र आ रही है प्रॉफिट ग्रोथ, और 5 ईयर के साथ अगर देखें तो 148% की जो है प्रॉफिट ग्रोथ नज़र आ रही है। तो कहीं ना कहीं गाइस कहें तो एक बेटर निकल कर आ रही है। Stock price C A G R अगर देखें गाइस तो 1 ईयर में थोड़ी माइनस नज़र आ रही है, लेकिन अगर इसकी अगर वापस से 3 ईयर में देखें तो 67% की नज़र आ रही है और 5 ईयर्स में देखें तो 10% की देखने को मिल रही है। उसी तरह अगर आगे बढ़ते हुए इसकी रिटर्न ऑन इक्विटी का भी परसेंटेज अगर देख लेगा तो पिछले लास्ट ईयर का 27% का रहा है, 3 इयर्स का 18% का और 5 इयर्स का आप देख सकते हैं 13% का देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं गाइस ये काफ़ी बेटर इसमें सारे ग्रोथ नज़र आ रहे हैं।
इसकी अगर सेल्स की बात करें गाइस तो आप यहाँ पे फोकस कर सकते हैं, जो कि लास्ट रिजल्ट के अनुसार देखें तो 157.43 करोड़ रुपीस के देखने को मिल रही है सेल्स, जो कि इसके पिछले क्वार्टर में देखें तो 152.70 करोड़ रुपीस की थी, जो कि इस बार कुछ नहीं कुछ कह सकते हैं गाइस आपको यहाँ पे इंक्रीजिंग लगभग फाइव करोड़ रुपीस के साथ साथ जो है इसमें इंक्रीजिंग देखने को मिली है पिछले क्वार्टर के अपेक्षा लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट के अनुसार। तो गाइस देखिए आने वाले समय में क्या हो सकता है और जिस अनुसार से अभी प्राइस चल रहा है तो गाइस इस अनुसार देखें तो शेयर में थोड़ी गिरावट आई है, तो थोड़ी जो है सेल्स में आपको कमी देखने को मिल सकती है, लेकिन वापस से सपोर्ट पे आ चुका है, इसमें मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल आप थोड़ा वेट करके इसमें अगर एंट्री लेते हैं तो एक बड़ी प्रॉफिट आपको दे सकती है। तो इस अनुसार से कह सकते हैं आने वाले समय में इसके सेल्स में भी काफ़ी ग्रोथ देखने को मिल सकता है। चलिए अगर इसकी प्रोस एंड कॉन्स की बात करें तो गाइस आप यहाँ पे फोकस कर सकते हैं। इसकी अगर प्रोस देखें तो टू प्रोस निकल कर आ रही है, जो कि कंपनी से अगर देखें तो guys give good quarter results, यानी कि पिछले इस बार क्वार्टर रिजल्ट की अगर देखें तो काफ़ी अच्छी रिजल्ट ये दिया है। और सेकंड की अगर देखें गाइस तो पिछले फाइव ईयर का प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो 148% सी ए जी आर, जो कि मैंने थोड़े समय पहले आपको कंफर्म कराया, काफ़ी अच्छी नज़र आई है पाँच सालों में इसकी प्रॉफिट ग्रोथ। तो यानी कि लंबे समय के लिए अगर इस स्टॉक में होल्ड की जाए तो एक अच्छी प्रॉफिट बनाई जा सकती है। कॉन्स की अगर बात करें तो कॉन्स में सबसे पहले यही निकल कर आता है कि कंपनी प्रॉफिटेबल होने के बाद भी ये कोई डिविडेंड पे आउट नहीं कर रही। कंपनी की प्रमोटर्स होल्डिंग जो है यहाँ पे थोड़ी आपको 21.8% से थोड़ी कमी नजर आई है। यहाँ पे देखेगा इस तो अर्निंग देख सकते हैं, earning included and other income of 5.92 crore rupees, यानी कि इस कंपनी में जो है जो रिजल्ट आपने देखा, मैंने आपको थोड़े समय पहले बताया, उसमें जो है इनकम यानी कि अदर इनकम जो है वो 5.92 करोड़ रुपीज़ अदर इनकम इसमें ऐड है। और लास्ट के कॉन्स की बात करें तो promoters holding है decreases over last three year 37.3%, यानी कि पिछले तीन सालों में जो है ये यानी कि promoters minus thirty seven point three percent की जो है होल्डिंग कम करते नजर आए हैं। तो यहाँ पे एक थोड़ी कॉन्स निकल कर आ रही है। तो गाइस अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो यह स्टॉक आपके लिए बेटर निकल कर आ सकती है। चलिए आगे बढ़ते हुए अगर इसकी पूरी डिटेल्स जाने गए तो आप देख सकते हैं इस कंपनी का नाम है एडविक कैपिटल लिमिटेड, जो कि 2.15 रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है और पिछले लास्ट जो ट्रेडिंग सेशन में देखें तो 0.94% से पॉजिटिव रहा है, यानी कि आज का कैंडल जो है अगर अगर देखें तो 0.94% से पॉजिटिव देखने को मिला। ये स्टॉक बीएसई में ट्रेड करती है, 1985 में ये इनकॉर्पोरेट हुई थी। और अगर बात करें इसकी मार्केटिंग यानी कि बिजनेसेस की तो आप देख सकते हैं financing, incorporate investments and capital market activities पे ये काम करती है। इसकी अगर देखें तो इस स्टॉक की मार्केट कैप 92 करोड़ रुपीज़ की है और इसकी 52 वीक अंडर हाई 5 रुपीज़ की रही है और 52 वीक अंडर लो 1.90 यानी कि लगभग 2 रुपीज़ की देखने को मिली है। तो गाइस काफ़ी अच्छी प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, लो से ऊपर और अपने हाई से नीचे, यानी कि इसमें एक हाई प्राइस के साथ साथ टारगेट रखकर इसमें एक प्रॉफिट बनाई जा सकती है।
इस स्टॉक की बात करें तो आप इसका बुक वैल्यू आप देख सकते हैं 1.50 की है, जो कि अपने बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ही नहीं बल्कि थोड़ा ही ऊपर ट्रेड कर रहा है, यानी कि अच्छी प्राइस पे ये अभी अवेलेबल है। स्टॉक पी की बात करें तो 10.1 की नज़र आ रही है, जो कि इंडस्ट्री पी 21.1 से कम है, यानी कि स्टॉक अंडर वैल्यूड देखने को मिल रहा है। कंपनी की आर ओ सी देख सकते हैं 21% की और आर ओ ई देखें तो 27% की, जो कि मिनिमम 15% का होना चाहिए, जो कि इससे ऊपर है, यानी कि काफ़ी बेटर है। इस स्टॉक की अगर डेट की बात करें तो कंपनी के ऊपर 105 करोड़ रुपीस की डेट है, यानी कि जितनी का इस मार्केट कैप है उससे कहीं ज़्यादा आपको इस कंपनी के ऊपर डेट नज़र आ रही है। और साथ ही साथ देखेंगे तो कंपनी के पास जो है अभी 67 लाख रुपीज़ कैश अवेलेबल हैं। पिछले लास्ट ईयर की बात करें तो कंपनी कोई डिविडेंड पे आउट नहीं की थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और अभी भी कोई डिविडेंड पे आउट नहीं कर रही है। कंपनी की प्लेस परसेंटेज जीरो है, जो कि काफ़ी बेटर है। प्रॉफिट ग्रोथ 24% की और सेल्स ग्रोथ आप देख सकते हैं 50.8% की नज़र आ रही है। तो चलिए मैं आपको चार्ट पर लेकर चलता हूँ और आपको इसकी सिनेरियो कंफर्म कराता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो इसका 1 मंथ का चार्ट लगा रखा है और आप फोकस कर सकते हैं 2.15 रुपीज़ पे स्टॉक ट्रेड कर रही है और एक सपोर्ट पे ट्रेड कर रही है। तो गाइस इसमें मूवमेंट देखने को मिल सकती है अगर ये वापस से यहाँ से जिस तरह से अभी बुलिश कैंडल देखने को मिल रही है, लास्ट मंथ के कैंडल का साथ जो अभी देखने को मिल रहा है बुलिश कैंडल, अगर इसी तरह आगे की ओर बढ़ते जाता है तो इसमें 5 रुपीज़ का जो मैंने आपको बताया था यहाँ तक का एक टारगेट काफ़ी बड़ी देखने को मिल रही है, मिल सकती है। तो गाइस फिलहाल देखेंगे तो नज़दीकी का इसका जो हाई प्राइस रहा है 3 रुपीज़ की रही है, तो यहाँ तक अच्छी प्रॉफिट आप इसमें बना सकते हैं। और सेकंड जो है टारगेट आपको 5 रुपीज़ की नज़र आ रही है, तो इसमें एक अच्छी प्रॉफिट बनाई जा सकती है। आपको दो टारगेट नज़र आ रही है, अगर ये 3 रुपीज़ को ब्रेक करता है तो ये 5 रुपीज़ तक भी अच्छी प्रॉफिट इसमें आप बना सकते हैं। तो आपको फोकस बना कर रखना चाहिए, कम समय में आपको यहाँ पे दो दो टारगेट्स नज़र आ रहे हैं जिसमें कि एक बड़ी प्रॉफिट मिल सकती है। तो गाइस फिलहाल अगर बाइंग की कहें तो आप इसमें थोड़ा फोकस बना कर रखें आगे की ओर, जिस तरह से यहाँ पे जो कैंडल दिख रहा है इस तरह से अगर बनाता हुआ नज़र आता है तो इसमें आप छोटी छोटी क्वान्टिटी के साथ आप इसमें ऐड कर सकते हैं और एक प्रॉफिट बना सकते हैं। तो गाइस आप इसमें फोकस बना कर रखें और आप इसे वॉच लिस्ट में ऐड ज़रूर करें, एक अच्छे मौके की तलाश जारी रखें, एक बड़ी प्रॉफिट आपके हाथ लगेगी। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अगर इस स्टॉक से रिलेटेड कोई कमेंट्स हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें। और गाइस मैं आपको यहाँ पे कोई बाई सेल का रिकमेंडेशन नहीं कर रहा, आपको अपने रिस्क रिवॉर्ड के अनुसार ही स्टॉक को बाई करनी है और अपनी एनालिसिस के साथ ही स्टॉक को बाई करें। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.